सबसे पहले जिन इलाकों में कोरोना वायरस पहुंचा था उनमें से एक है सिंगापुर, जहां अब संभावित पॉजिटिव मामलों का पता लगाने के लिए जासूस लगा दिए गए हैं, जिससे वायरस से एक कदम आगे रहा जा सके। वो ये काम कैसे कर रहे हैं और क्या बाकी दुनिया के लिए अब बहुत देर हो चुकी है। जनवरी के मध्य में चीनी नववर्ष पर चीन के शहर गुआंगशी से 20 पर्यटक सिंगापुर आए थे। इस दौरान वो पारंपरिक चीनी दवाइयां बेचने वाली दुकान पर भी गए। ये दुकान चीन पर्यटकों के बीच खासी लोकप्रिय है, जहां मगरमच्छ का तेल और हर्बल प्रोडक्ट खरीदे जा सकते हैं। दवाइयों की दुकान पर काम करने वाली महिला ने पर्यटकों को सामान दिखाया, यहां तक कि दवा वाले तेल से उनके हाथों पर मसाज भी की। उसके बाद यात्रा खत्म करके चीनी समूह स्वदेश लौट आया। उस वक्त सिंगापुर में कोरोना वायरस संक्रमण के महज 18 मामले ही सामने आए थे। लेकिन 4 फरवरी को सिंगापुर की सरकार ने कहा कि वायरस स्थानीय समुदाय में फैल चुका है। सबसे पहले इसका शिकार चीनी दवाइयों की दुकान बनी, जहां एक स्थानीय टूर गाइड और दवा की दुकान में काम करने वाली महिला बीमार पड़ गए। सिर्फ उस एक शॉपिंग ट्रिप से 9 लोग इस वायरस से संक्रमित हुए। इनमें महिला के पति, उनका 6 महीने का बच्चा और उनका इंडोनेशियाई नौकर शामिल थे। स्टाफ के 2 अन्य सदस्य भी इसकी चपेट में आ गए। अब ये लोग ठीक हो गए हैं, लेकिन ये स्थिति तब बहुत बुरी हो सकती थी अगर सिंगापुर के पास एक व्यापक कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग प्रोग्राम ना होता, जिसकी वजह से उन लोगों की पहचान की गई जिनमें संक्रमित लोगों के जरिए वायरस पहुंचा है। ये लोग आगे किसी में वायरस पहुंचाएं, इससे पहले ही इनकी और इनके नज़दीकी लोगों की पहचान कर इन्हें अलग थलग कर दिया गया। 16 मार्च तक सिंगापुर में 243 मामले सामने आ चुके हैं। हालांकि अभी तक कोई मौत नहीं हुई है। अब तक 6000 लोगों को कॉन्टैक्ट ट्रेस किया गया है और इसके लिए सीसीटीवी फुटेज, पुलिस जांच और पुराने ज़माने के तरीके यानी जासूसी की मदद ली गई है। लोगों के पास अचानक कोई फ़ोन आता है जो उनसे पूछता है कि क्या वो किसी टैक्सी में बैठे हैं या किसी जगह गए थे। लोगों के हाँ कहने पर उन्हें घर में ही क्वारंटाइन करने के लिए कहा जाता है। अगले दिन स्वास्थ्य अधिकारी भी उनके घर पहुंच जाते हैं। फ़ोन करने वाले सिंगापुर के स्वास्थ्य मंत्रालय के लोग होते हैं। तय वक्त तक क्वारंटाइन रहने के बाद अगर कोई लक्षण मिलता है तो मरीज को अस्पताल पहुंचाया जाता है, नहीं तो उन्हें सामान्य तौर पर रहने के लिए कह दिया जाता है। दरअसल जब कोई संक्रमित व्यक्ति अस्पताल लाया जाता है, उसके बाद अस्पताल में मौजूद कॉन्टैक्ट ट्रेसर सबसे पहले उनसे पूछते हैं कि किन लोगों के संपर्क में आए और वो कहाँ गए थे। वो ये जानकारी स्वास्थ्य मंत्रालय के स्टाफ को देते हैं जो आगे का काम करते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय में इस काम को देखने वाली टीमों में से एक को लीड करने वाली जुबैदा कहती हैं कि कई बार उनकी टीम को जानकारी जुटाने में मुश्किल होती है। कई मरीज इतने बीमार होते हैं कि वो सवालों का जवाब भी नहीं दे पाते और ये उनके काम को और मुश्किल बना देता है।
फिर वो किसी और तरीके से पता करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये मुश्किल होता है। इसके बाद दूसरी टीम का काम शुरू होता है, फिर पुलिस की टीम की मदद ली जाती है। पुलिस और मंत्रालय के बीच रोज बात होती है। क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट के एक बड़े अधिकारी ने बीबीसी को ईमेल के जरिए जानकारी दी कि रोजाना औसतन 30 से 50 अधिकारी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के काम में लगे होते हैं। कई बार 100 अधिकारियों को भी लगाना पड़ता है। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग वहां की पुलिस के रोजाना के कामों में से एक प्रमुख काम है। ये इसलिए हो पाता है क्योंकि सिंगापुर में अपराध का रेट कम है। अधिकारी कई बार criminal investigation department, narcotics bureau और पुलिस इंटेलिजेंस सर्विसेज की भी मदद लेते हैं। वो सीसीटीवी फुटेज, डाटा विजुअलाइजेशन और इन्वेस्टिगेशन की मदद से संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए लोगों की पहचान करते हैं। जैसे अगर कोई व्यक्ति संक्रमित व्यक्ति की टैक्सी में बैठा, लेकिन उसने किसी ऐप के जरिए टैक्सी बुक नहीं की थी और पैसे भी कैश में दिए थे। अधिकारी ऐसे लोगों के बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं जो संक्रमित व्यक्ति के साथ 30 मिनट से ज़्यादा वक्त तक रहे हों और उनसे 2 मीटर से कम दूरी पर हों। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कोई नई चीज़ नहीं है। ये मरीजों का पता लगाने के लिए दशकों से इस्तेमाल होती आई है, लेकिन इस संकट में सिंगापुर के इस तरीके को इस्तेमाल करने की तारीफ हो रही है। पहला मामला सामने आने से पहले से ही सिंगापुर में शुरू की गई कोशिशों की विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी तारीफ की है।